ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class हमेशा आपके साथ। साथियों, अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं वो सारे नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड किए जा सकते हैं। जैसा कि अपनी strength of material series complete हो चुकी है, सारे नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप बेसिक से लेकर गेट लेवल एग्जामिनेशन तक कर सकते हैं। आपका टाइम सेव करने के लिए हमारी तरफ से छोटा सा प्रयास है। Playlist की वीडियो चेक करें आप, स्टार्टिंग वीडियोज़ में आपको पीडीएफ लिंक मिलेगी, उसकी 10-20 वीडियोज़ के अंतराल में आपको नेक्स्ट पीडीएफ की लिंक मिलती जाएगी। इससे पिछली वीडियो में साथियों हमने देखा था वर्किंग रेशियो पेल्टन टरबाइन, इसमें किस प्रकार से वर्किंग रेशियो इस्तेमाल किए जाते हैं साथियों, ये सब रेशियो हम डिटेल में स्टडी कर चुके हैं पिछली वीडियो में। अब इस वीडियो में हम जानने वाले हैं स्पेसिफिक स्पीड ऑफ टरबाइन, जिसे एन एस से एक्सप्रेस किया जा सकता है। इस प्रकार से किसी और सिंबल से भी आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। इस प्रकार यहाँ आप देख रहे हैं साथियों, स्पेसिफिक स्पीड क्या होती है। Specific speed of a turbine is defined as the speed of geometrical similar turbine of such a size which produce unit power when working under a unit head. Specific speed है साथियों, स्पेसिफिक स्पीड मान लेते हैं कोई टरबाइन है साथियों, इसकी आप स्पेसिफिक स्पीड जानना चाहते हैं या निकालना चाहते हैं तो किस प्रकार निकालेंगे। किसी भी टरबाइन को आप एक मीटर हेड पर काम कराएँगे साथियों, जिसको वाटर मिल रहा है उसका हेड वन मीटर होगा और जो पावर दे रही होगी साथियों वो भी यूनिट पावर दे रही होगी। या तो आप जो ये टरबाइन वर्किंग कर रही है उसको लगा कर देखें, या फिर कोई इमेजिनरी टरबाइन मान लें साथियों जो ये सब कर रही है, यूनिट पावर और यूनिट हेड पर वर्क कर रही है साथियों। अब ये यूनिट पावर दे रही होगी यूनिट हेड से, तो जिस समय इसकी स्पीड होगी साथियों वही स्पीड होती है स्पेसिफिक स्पीड ऑफ टरबाइन, जिसको इस फॉर्मूले से आप ज्ञात कर सकते हैं किसी भी टरबाइन के लिए। हैं आप देख सकते हैं एन एस, जिसे आप एन एस से आप प्रदर्शित करते हैं, आप चाहें तो कोई और सिंबल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि होती है साथियों एन। यहाँ आप देख सकते हैं अंडर रूट पी पावर है साथियों, ये आरपीएम जो होते हैं हम रेगुलेशन पर मिनट काउंट करते हैं, ये स्पीड होती है साथियों, ये स्पेसिफिक स्पीड है, डिवाइडेड बाई हेड है साथियों यहाँ पर, और पावर कितनी है फाइव डिवाइडेड बाई फोर। इस प्रकार से आप स्पेसिफिक स्पीड कैलकुलेट कर सकते हैं किसी टरबाइन की। यदि इसे और व्यापक रूप से आप एक्सप्रेस करना चाहें, डायमेंशन लेस बनाना चाहें, तो किस प्रकार से साथियों, यहाँ एच के साथ ये जी एच आ जाएगा इसमें, इस एच की जगह यहाँ आप देख सकते हैं N S is equal to N under root P divided by G H की पावर है फाइव डिवाइडेड बाई फोर। इस प्रकार से आप स्पेसिफिक स्पीड निकाल सकते हैं किसी टरबाइन की। अब यदि आपको साथियों यूनिट क्वांटिटीज़ निकालनी हो, यूनिट क्वांटिटीज़ का मतलब है जो यूनिट हेड पर वर्क कर रही हैं साथियों, यूनिट हेड पर working at unit head, unit head पर ये यूनिट क्वांटिटी वर्क करेंगी, तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। किसी को भी आप निकालना चाहें पहले ये देख लीजिए, आप नीचे से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं यूनिट डिस्चार्ज, जिसे डिस्चार्ज हम जानते हैं साथियों क्यू होता है, यूनिट डिस्चार्ज के लिए यू लगा दिया है। तो यूनिट डिस्चार्ज किस प्रकार एक्सप्रेस किया जा सकता है कि U is equal to Q divided by under root H. यहाँ पर ये डिस्चार्ज है साथियों, ये यूनिट डिस्चार्ज हो जाएगा डिवाइडेड बाई ये अंडर रूट है साथियों हेड का, जो हम जानते हैं प्रेशर हेड या वाटर हेड होता है उसका। अब इसको और आप एक्सप्रेस करना चाहें किस प्रकार से और आगे तक स्टडी करने के लिए कुछ कंडीशन लगाकर, if at head H one, किसी एच वन हेड पर आप स्टडी कर रहे हैं और वहाँ पर डिस्चार्ज कितना है, क्यू वन है, एंड यदि आप दूसरे हेड पर देख रहे हैं head two discharge Q two है, तो हम जानते हैं साथियों यूनिट डिस्चार्ज कितना होता है, किसी हेड पर हम ये अंडर रूट लगाकर एच वैल्यू ले लेते हैं तो ये यूनिट डिस्चार्ज होगा उन दोनों जगह पर। अब इस फॉर्मूले से आप Q2 निकाल सकते हैं या Q1 निकाल सकते हैं, इनमें से कोई वैल्यू आपको दी हुई है तो आप दूसरी वैल्यू या इन चारों में से कोई जो है नहीं उसे निकाल सकते हैं आसानी से। तो हम लिख सकते हैं Q2 is equal to Q one under root, ये दोनों पर अंडर रूट है, इस प्रकार आप फुल भी लगा सकते हैं या एक एक पर रख सकते हैं साथियों, होल अंडर रूट कर लीजिए इनका, H two divided by H one. इस प्रकार से हम यूनिट डिस्चार्ज कैलकुलेट कर सकते हैं साथियों। इसी के साथ साथ अब यूनिट पावर देख लीजिए आप, यूनिट क्वांटिटीज़ में यूनिट स्पीड देख लीजिए। यूनिट स्पीड निकालना चाहते हैं, जो यूनिट स्पीड है उसको एन यू से एक्सप्रेस किया जा सकता है इस प्रकार, N U is equal to N divided by under root H. इस प्रकार से साथियों हम यूनिट स्पीड कैलकुलेट कर सकते हैं। और यदि यूनिट पावर निकालना चाहें साथियों, जिसे हम एक्सप्रेस करते आते हैं पी यू से, आप चाहें तो कोई और भी सिंबल या अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में से कोई भी कैपिटल लेटर या स्मॉल लेटर लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक सिंपल नोटेशन होता है साथियों। तो इस प्रकार हम यूनिट पावर को पी यू लिख सकते हैं is equal to P divided by H की पावर थ्री डिवाइडेड बाई टू। इस प्रकार से यूनिट पावर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। इस प्रकार से आप यूनिट डिस्चार्ज ये सारी चीज़ें चाहें तो इनको भी इस प्रकार से एक्स्ट्रा बढ़ाने के लिए चेक कर सकते हैं। पावर में भी ये सब कर सकते हैं आप और यूनिट स्पीड के लिए भी ये सब कर सकते हैं। एन वन स्पीड हो जाएगी, यहाँ पर आप देखेंगे एच वन स्पीड हो जाएगी किसी रोटेशन के लिए, किसी स्पीड के लिए। इसी प्रकार पावर हो जाएगी साथियों। तो इस प्रकार से आप पावर अलग-अलग बिंदुओं पर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बाकी ये सिंपल फॉर्मूले हैं, यूनिट स्पीड, यूनिट पावर और यूनिट डिस्चार्ज। इस प्रकार से आप आसानी से इनका आंसर निकाल सकते हैं न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने में, ये आपकी बहुत हेल्प करेंगे। यदि साथियों आप डिटेल में चाहते हैं कि इनका भी डेरिवेशन कराया जाए, डिटेल सॉल्यूशन चाहते हैं, तो आप कमेंट कर कर बताएँ हमें। हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी आपको डिटेल स्टडी मटेरियल अवेलेबल कराने के लिए। वहाँ आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे, इंपॉर्टेंट लिंक मिलेगी आपको, इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलेगा, उसमें आपको यदि नई वीडियो बनाई जाएगी तो वहाँ पर लिंक कर दी जाएगी या लिंक डाल दी जाएगी। साथियों बहुत डिमांड होगी किसी टॉपिक की तो वहाँ पर आपको स्पेशल वीडियो बना कर दी जाएगी। बाकी आप इनसे काम चला सकते हैं।
वीडियो में किसी भी एरर के लिए, किसी भी अपडेट अपडेट के लिए आप देख सकते हैं। यदि कोई एरर मिलता है वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस किया जाएगा, या फिर बाद में पता चलता है तो उसको अपडेट के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो की अपडेटेड लिंक दे दी जाएगी या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल पर प्यार बनाए रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।